Welcome to 9 classes, 9 classes में आपका एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ विनोध सर्मा और इस वीडियो में हम idioms and phrases का quiz करेंगे तो इसके पहले English vocabulary में मैंने आप लोगों के लिए synonym का quiz कराया, antonym का quiz कराया और साथी साथ OWS, OWS का मतलब one word substitution का, तो इसमें एक section और है, जो कि है idioms and phrases तो यही सारे आपको questions जो आएगा exam में, paramedical, paramedical, dental में जो English के questions आते हैं उसमें आपको vocabulary में synonyms के question आएंगे, antonym के question आएंगे, one word substitution के question आएंगे और साथी साथ idioms and phrases के भी questions आएंगे, तो आज यहाँ पर हम लोग quiz करते है, idioms and phrases का तो सबसे पहले idioms हम किसे कहते है, idioms का मतलब होता है मुहावरा, ठीक है, मुहावरा और phrase का मतलब क्या होता है, phrase का मतलब होता है कोई भी ऐसा group of words जिसका कुछ meaning निकले, जिसका कोई complete meaning ना हो, right तो idioms भी अपने आप में क्या है, phrase ही है, right but थोड़ा सब difference देखो क्या है, थोड़ा सब difference है कि आकिर हम इसे मुहावरा क्यों करते हैं, हम इसे idioms क्यों करते हैं, मतलब क्या एक normal words से compare करें तो idioms और normal words में क्या difference है, तो देखो ऐसे जो हम लोग normal words की बात करें, तो उसमें हम जो लिखते हैं, उसका meaning भी निकलता है, जैसे for example, जैसे अगर हमने लिखा cat, तो cat का meaning क्या होगा cat, अगर हमने लिखा dog, तो dog का meaning क्या होगा dog, तो इसको बुलते है literal meaning, लेकिन कभी-कभी द लिखते कुछ और है और उसका meaning कुछ और निकलता है, जैसे अगर हम लिखें यहाँ पर, it is, it is raining, it is raining, it is raining cats and dogs, it is raining cats and dogs, अब देखो यह sentence का meaning बताओ, अब आप कहोगे सर कि it is raining का मतलब वर्सा हो रही है, भाई किसका वर्सा हो रही है, cats and dogs का, मतलब बिल्ली और कुटे का वर्सा हो रही है, तो ऐसा नहीं है, तो यहाँ पर यह complete sentence का, देखो meaning क्या निकलेगा, मुसलाधार वर्सा हो रही है, मतलब heavy rain हो रहा है, तो जब कभी भी हम बोलते हैं to rain cats and dogs, तो इसका मतलब होता है heavy rain, मतलब जब बहुत जोरों से बारिस होती है, मुसलाधार बारिस होती है, तो एक कहने का एक तरीका है, हम कही ऐसे भी कह सकते हैं, लेकिन idioms के माध्यम से भी हम अपने बातों को कह सकते हैं, मतलब अपने language को ज़्यादा ही हम decorate कर सकते हैं, same sentence phrases, मतलब सब्ण कुछ और लिखे होते हैं, वाट मेनिंग उसका कुछ और निकलता है, जैसे आपने कहावत सुनाओगा नाच ना जाने आंगन तेड क्या बोलते हैं, तो इसका मतलब यह मत समझ देना कि अगर आंगन तेड हैं, आपने आउजार को करता हैं, अपने टूल तो ऐसे बहुत तर लोग होते हैं जो जिसको काम नहीं करना था वो एक्सक्यूजस को देते हैं अपने टूल्स को अपने अजार को देते हैं या किसी और पर ब्लेम डाल देते हैं तो वैसे होज में ब्लेम का मतलबूर तो देखो यहां पर भी आप वर्ट तुवर्ट निकालने का कूशिस और करना अगर आपको पहले सें पता है तो आप इसका मेंनिंग भिता होगे आप सही उपसिन को सेलेक्ट करोगे ठीक है वैसे यह बहुत ही फेमस एडियम है और मैंने इस इस वीडियो सेशन में मैंने उन्ही एडियम को सामिल किया जो कि बहुत फेमस है बार-बार एक्जाम में रिपीट होते रहते हैं इसके बाद मैं आपको अब कंप्लीट पीडियाफ शेयर करूँगा टेलिग्राम में जहां से आप इंपॉर्टेंट एडियंस और फ्रेजेस को एक्सेश कर सकते हैं तो देखो एक कोग एंड बुल स्टोरी का मतलब क्या होता है तो इसका मतलब क्या होता है इंटरेस्टिन स्टोरी नहीं ऐसा इसका टेल ठीक है टेल का मतलब एक कहानी ही होता है ठीक है तो देखो अब सर्ड का मतलब क्या होता है अब सर्ड का मतलब होता है बेतुका जिसका कोई तूक नहों जिसका कोई लॉजिक नहों बेतुका या फिर हम जब हम बहाना मारना होता है हमें जब एक्सक्यूजेस करना होता तो हम इधर उधर की बाते करना शुरू कर देते हैं, मतलब ऐसा कोई भी कहानी बनाते हैं, जो सामने वाला बिलीब ना करें, उसी को बुलते हैं, एक कॉक एंड भूल स्टोरी, सामने वाला अगर कोई भी रियल बात आपको नहीं बता रहा है, इधर उधर की बाते बूल रह तो फिर आपको यहां पर क्या करना है, यहां पर आपको वैसे स्टेट्मेंट को ट्रस्ट नहीं करना है, तो इसी को हम कहते है, एक कॉक एंड भूल स्टोरी, सो अप्शन सी इस राइट अंसर, नाओ नेक्स्ट, ओके, सो देखो देखो डागर्स का मतलब क्या हता है, सबसे इसका मतलब होता है, खंजर, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, लेकिन हमें complete ये group of words का meaning हमें समझना है, तो इसका मतलब क्या होता है, a real cause, क्या ये answer इसका हो सकता है, a real cause, या फिर to be puzzled, या फिर at enmity, या फिर at friendship, what will be the correct answer, ओके, so at dagger strong का मतलब होता है, जब हमें क किसी के साथ शत्रुता होती है उससे जाने दुश्मनी होती है तो तभी हम इस idiom का यूज करते हैं मतलब किसी से relation आपका बहुत खराब है मतलब उस पे साथ आपका चत्तिस कापड़ा है मतलब जाने दुश्मनी है ठीक है तो उसी को बोलते है to be at dagger strong तो इसका जो सही answer होगा इसका भी सही answer होगा option C option C is the right answer तो जिन लोगों ने option C को select किया बिल्कुल सही है हमारा next idiom है get rid off ठीक है ऐसा देखो हम लोग बहुत बार बोलते रहते हैं चलो इस चीज से छुटकारा मिला तो get rid off का मतलब क्या होता है छुटकारा पाना किसी चीज से छुटकारा पाना right तो इसका सही answer क्या होगा इसका सही answer क्या invite someone बिल्कुल नहीं क्या इसका सही answer होगा attend an occasion बिल्कुल भी नहीं क्या इसका answer होगा to begin to do something ये भी नहीं तो इसका सही answer होगा dispose of, dispose का मतलब क्या होता है जब हम किसी चीज को use करना बंद कर देते हैं, ठीक है उससे अपना relation तोड़ लेते हैं, right मतलब उससे अब हमारा कोई मतलब नहीं होता है उसे छुटकारा पा लेते हैं, ठीक है तो उसको हम English में बोल सकते है dispose of वैसे get read of का मतलब क्या होता है छुटकारा पाना, और इंग्लिस में ऐसे दुसरे तरीके से क्या कह सकते है dispose of तो यहाँ पर जो हमारा get read of का जो सही meaning होगा यह होगा option D option D is the right answer next है to end in a smoke तो देखो यह बहुत ही simple सेडिया में इसका meaning आप ऐसे भी बता सकते हो आप चलो option देखो और बताओ फटाफट इसको answer करने का कुशिस करो to end in a smoke मतब धुआ में उड़ जाना तो धुआ में उड़ जाना हम क्या कहते है यह तो बहुत ही famous साची हम लोग Hindi language में भोलते है धुआ में उड़ गया तो धुआ में उड़ जाना का मतलब क्या हुआ to come to nothing क्या यह हो सकता है देखते है क्या B हो सकता है to gain importance क्या C हो सकता है to praise oneself खुद का बढ़ाई करना या फिर to reach target तो धुआ में उड़ जाना हम कब कहते है इस idiom का जो correct answer होगा यह होगा option A to come to nothing to come to nothing का मतलब क्या जिसका कोई भी result ना हो ठीक है मतलब जिसका result क्या है 0 आया to come to nothing so to gain in a smoke का सही answer होगा option A next है to cry wolf देखो आपने बचपन में भी यह कहानी सुना होगा भेडिया आया भेडिया आया ऐसा कहानी सुने न मतलब एक चारवाहा था ठीक है एक बालक था जो कि पशूद चलाता था और वो पशूद चलाने के लिए जब जाता था उसके पास कोई खाली समय में ऐसा कुछ उसका पास मतलब कोई काम नहीं रहता था तो वो सोचता था था थोड़ा सरारत करे मतलब वो मजाक मजाक में चिलाता था कि भेडिया आया भेडिया आया बचाओ ठीक है या फिर बहुत सारे पसूद को खा जाएगा या फिर उसे खा जाएगा गाओं वाले दोड़े जाते थे पता चलता थे कोई भेडिया नहीं आया राइट तो एक दिन क्या हुआ गाओं वाले वे सोचा एक दिन क्या हुआ कि सच में सच में भेडिया आ गया चिलाया भेडिया आया भेडिया आया सच में भेडिया आ गया गाओं वाले इस वार क्या- चुला पताओ तो इसका से अंसर क्या होगा तो इसका सही अंसर होगा बेजीज़क क्या होगा option D option D is the right answer to give false alarm मतलब भेडिया आया भेडिया आया हम क्या कर रहे है मतलब लोगों को alert कर रहे है मतलब खत्रे के घंटी बजा रहे है लेकिन वास्तों में कैसा खत्रे के घंटी है false जिसका कोई जरूरत नहीं है है ना तो जब कभी भी हम false alarm देते हैं किसी को तूसी को बोलते है to cry wolf इसका मेनिंग क्या होता है to give false alarm चले next stadium के और बढ़ते हैं बहुत ही famous हम हिंदी में बहुत बार भूते हैं अब इंगलिस में भी जान लेते हैं bag and baggage बोलते हैं लोग बुरिया विस्तर समेत चले गए या फिर बुरिया विस्तर समेत यहां से चले जाओ है ना जैसे कोबिट का situation में जब lockdown आये तो बहुत सारे workers है migrant workers जो है ना वो क्या हुआ जिस जगा पिरा रहते हैं वहां से बुरिया विस्तर समेत अपने घाओ अपने घर अपने गाओ पहुँच गए ठीक है तो बुरिया विस्तर समेत का क्या होगा all the clothing बिल्कुल नहीं क्या इसका होगा without any belonging नहीं belonging तो बुरिया विस्तर समेत का उससे जुड़ा हुआ जितने भी सामान है सब ठीक है तो ऐसा तो नहीं होगा देखो छोड़ देना किसी जगह को छोड़ देना एक अलग चीज़ है लेकिन सारा belongings के साथ छोड़ना हुआ एक अलग बात है तो इसलिए C भी नहीं होगा option D यहां पर सही answer होगा option D is the right answer with all one's belongings मतलब अपने सभी जो भी आपका जो related आपका जो सामान है जो भी चीज़े है ठीक है आपका family आपका कोई भी अवस्तू मतलब सब complete वहां से आप जितना भी आपने वहां पर तंबू अगरह सब लगाया था सब complete वहां से आप अपकर करके जब चले जाते हैं उसी को बोलते हैं बोरिया विस्तर समेथ bag and bag is with all one's belongings राइट चलिए ये भी बहुत ही popular idiom है आप लोग try किजिएगा इस idiom का answer करने के लिए a hard nut to crack अब देखो sense कभी कभी sense आप लगा सकते हो मतलब nut मतलब क्या होता nut मतलब कोई भी ऐसा फल ठीक है जिसका जिसका अपने कवच रहें ठीक है ऐसे बहुत हर जैसे अखरोट बगर हो गया तो nut मतलब कैसा nut है hard nut है मतलब उसको crack करना बहुत मुस्किल है तो इसका मतलब क्या हो सकता है मतलब मुस्किल से जुड़ा हो ऐसा कुछ लग रहा है तो यहाँ पर भी हम कह सकते है कि इसका सही answer होगा option D a difficult problem तो कोई भी ऐसा difficult problem difficult task जिसको solve करना बहुत ही difficult हो ठीक है तब हम क्या कहते है a hard nut to crack जैसे IS exam clear करना क्या है IS exam to clear to clear the IS exam is a hard nut to crack ऐसा नहीं का नहीं हो सकता है समभव है लेकिन कैसा exam है भई hard nut to crack है मतलब एक difficult task है तो इस तरीके से हम इस stadium का यूज़ कर सकते है तो इसका सही answer क्या होगा option D a difficult problem बात समझ में आ रही है अब देखो smell a rat इसका मतलब क्या हो गया smell a rat next stadium क्या है smell a rat तो हम बुलते नहीं कभी कभी कि दाल में कुछ काला लग रहा है तो हम कब बुलते हैं देखो इस stadium का हिंदी में हम क्या बोलेंगे दाल में कुछ काला तो हम कब बुलते हैं में कुछ क्याला लग रहा है मतलब जब हमें लगता है जब हम कुछ चीजों को suspect करते हैं हमें लगता है कुछ तो गड़बढ है उसमें राइट तो क्या होगा टु रिवील सेक्रेट्स नहीं बिल्कुल नहीं तो suspect that something is wrong हाँ यह answer हो सकता है यही answer होगा ठीक है कि हम suspect करते हैं suspect मतलब किसी चीज़ पर सक करना कि कुछ तो गड़बढ है something is wrong तो यह हमारा option B is the right answer ठीक है smell a rat का मतलब होता है दाल में कुछ काला लगना मतलब कुछ गलत चीज़ को अब हाँ अप लेते हैं ठीक है उसी को कहते है smell a rat ओके चलिए next stadium के और बढ़ते हैं by hook और by crook ठीक है by hook और by crook इसका मतलब क्या हो गया क्या इसका मतलब by any means होगा या फिर to avoid taking sights या फिर to relax या फिर feel uncomfortable what will be the correct answer आप कहते हैं कि मुझे सफलता चाहिए जैसे भी चाहिए पढ़कर के मिलेगा तो पढ़कर के लेगे exam ठीक है exam अगर मेरा निकलता है तो वैसे नहीं निकलता है तो रिश्वत देखे करेंगे चाहिए जैसे भी करेंगे मतलब साम दाम दंडे भेत लगे इसमें जो भी लगे मैं सब कुछ लगा दूगा लेकिन anyhow हम उचाहिए ठीक है तो उसी को बोलते हर तरीके से जैसे भी हो उसी को हम क्या बोलते है by hook और by crook तो इस जैसे भी हो चाहीए महनत करके लको पड़ करके हो ठीक है जैसे भी हो मुझे एकजाम पास करना है एक को इसा भाई चोरी मत करना यहilot को मेंनिंग समझाने के लिए मैसा बता रहा हूँ लेकिन कभी विय्ड भूलते है मुझे इस काम को जैसे हमको करना है पर जैसे भी मुझे हांसिल करना है तो इस एडियाम का यूज कर सकते हैं by hook और by crook नेक्स्ट कि है up to the mark यह इस एडियाम का प्रेयोग करते हैं, इस एडियाम का यूज हम करते हैं, up to the mark, सिंपल सी बात है जब सामने वाला वेक्टिक कुछ खड़ता है कुछ performance देता या कुछ भी चीजे जी होती है वह क्या होता है कि वह मेरे लायक नहीं होता है मतलब वह उस लेबल तक नहीं होता है जिस लेबल पर हो क्या हो कोई भी चीज़े चीजों का एक लेबल होता है तो ऐसेप्टेबल लेबल तक नहीं है तो वह क्या होता है वह you up to the mark नहीं होता है अपक्तूध मार्क का मतलब होता है संतोव्स जनक कोई विज़ीः जो साठीस्फाइग करें एक लेबल को जो आपको satisfy करें, तो एक label तक जो satisfy करें, उसको हम क्या बोलते, उसको हम बोलते, standard, right, क्या बोलते, standard, तो up to the mark को हम क्या कहेंगे, standard, बात समझ में आ रही है, तो इसका अंसर जो होगा, यह होगा option B, standard, right, मैंने आपको इस वीडियो में कराया, साथ ही साथ मैंने आपको बताया कि idioms and phrases होते क्या है, right, तो यह cable idioms and phrases का एक ओधर घ्यू था, जहाँ पर हमने 10 important idioms and phrases का quiz view practice किया, अब idioms and phrases से related जितने भी important list है,